नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Governor क्या कार्य करता है और Governor की क्लासिफिकेशन क्या होती है। अगर हम बात करें, Governor एक स्पीड कंट्रोलर डिवाइस होता है जो इंजन लोड में वेरिएशन होने के कारण जो स्पीड वेरिएशन होती है उसे नियंत्रित करने में मदद करता है। और सभी इंजन में Governor की ज़रूरत होती है और Governor एक प्रकार से लाइट मैकेनिकल डिवाइस होता है स्मॉल मोमेंट ऑफ इनर्शिया के साथ। और जब Governor तभी कार्य करता है जब इंजन अपनी मीन स्पीड पर रन नहीं करता। अगर हम बात करें Governor अगर पेट्रोल इंजन में यूज़ करते हैं तो वह थ्रोटल वाल्व को ऑपरेट करता है। अगर Governor को डीजल इंजन में प्रयोग किया जाता है तो वह फ्यूल पंप को ऑपरेट करता है। जब इंजन लोड इंक्रीज हो जाता है तो इंजन की जो स्पीड है वो कम हो जाती है और इस कंडीशन में हमें फ्यूल सप्लाई को इंक्रीज करना पड़ता है, जिसे थ्रोटल वाल्व को ओपन करके ही किया जा सकता है। तो थ्रोटल वाल्व को ओपन करने के लिए Governor ऑपरेट करता है एक मैकेनिज्म के माध्यम से और इंजन की मीन स्पीड को मेंटेन किया जाता है। दूसरी कंडीशन ये होती है कि जब इंजन लोड कम हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में इंजन की स्पीड ज़्यादा हो जाती है और हमें इंजन को कम फ्यूल सप्लाई देने की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए जो थ्रोटल वाल्व की क्लोजिंग होती है वह भी Governor के द्वारा ऑपरेट की जाती है एक मैकेनिज्म के माध्यम से। ऐसा पेट्रोल इंजन में होता है ताकि इंजन की मीन स्पीड को मेंटेन किया जा सके। तो इस प्रकार से Governor कार्य करता है। और अब बात करते हैं classification of Governor के बारे में। Governor को मुख्यतः दो कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है। सबसे पहले है centrifugal governor और दूसरा है inertia governor. उसके बाद जो centrifugal governor है उसकी फर्दर दो कैटेगराइजेशन है, pendulum governor और loaded governor. Pendulum governor का एक टाइप होता है जिसका नाम है वाट Governor, और loaded governor को फिर फर्दर दो कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है, dead weight governor और spring controlled governor. Dead weight governor फिर से दो प्रकार से इसको कैटेगराइज किया गया है, जिनके नाम हैं porter governor और proell governor. इसके बाद जो spring controlled governor होता है उसको चार टाइप में कैटेगराइज किया गया है। सबसे पहले है Hartnell governor, उसके बाद Wilson Hartnell governor, hartung governor और Pickering governor. तो ये चार कैटेगराइजेशन है स्पीड कंट्रोलर, जो स्पीड कंट्रोल्ड Governor होता है उसकी। तो इस प्रकार से Governor की क्लासिफिकेशन की जाती है। और जो Governor होता है ये बेसिकली जो फ्लूइड, चार्ज या फ्यूल की जो क्वांटिटी होती है जिसे हमें सप्लाई करना होता है उस पर पूरा कंट्रोल रखता है। और Governor को वहीं पर यूज किया जाता है जहां पर हमें कांस्टेंट स्पीड की जरूरत होती है। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया Governor का कार्य क्या होता है और Governor को कैसे क्लासीफाई किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।